तो हेलो फ्रेंड्स आपका फिस्वे बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल SMIA पे और इस चैनल में हम आपके लिए latest investment ideas लेके आते हैं और आपको नए-ने stocks में मेश की राइबी देते रहते हैं दोस्तो इस वीडियो में हम बात करेंगे PNB Housing Finance Limited के stock की और इस stock में आज बहुती बड़ा breakout pattern देखने को बिल चुका है यह stock 15% से भी ज़्यादा rally कर गया है और इसकी जो grant price है 3.96.20 है एट 3.11.00 पी-एम आईए देख लेते हैं कि इसमें इतनी बड़ी breakout के क्या कारण है इसके financial किस तरह के दिकर कर आ रहे हैं breaking news क्या है सारे technical parameter भी जानेगे तो end तक आप हमारे वीडियो के साथ बने रहें सबसे पहले जदी आप हमारे चैनल पर first time widget किये हो पहले इसे subscribe जरूर करें और bell icon का बटन भी जरूर प्रेस करें इससे आपको हमारे आने वाले वीडियो का notification मिल जाएगा आपको आज की मारी वीडियो अच्छी लगी तो इस the company's act 1956 and it was commenced its operations on 11th November 1988 दोस्तों ये company 1988 में शुरू की गई थी and this is promoted by the Punjab National Bank और आप देख सकते हो इसके जो headquarter है New Delhi में है और इसके जो number of employees है 1391 है तो ये जो company है housing sector की बहुत ही बड़ी company निकल कर आ रही है जदी इसके master 22 के number चेक करें आप देख सकते हो revenue 349 करोड का है यहाँ पे 50% की reduction देखने को मिली गई है net income 169 करोड है यहाँ पे 33% की positive growth देखने को मिली हुई है diluted EPS देखे 32% की positive growth है net profit margin 48.5% है यहाँ पे भी 170% की growth है और operating income भी positive growth शो कर रही है तो इन overall इसके number जरूर positive देखने को मिले हैं लेकिन revenue में जरूर negative trend देखने को मिला था December में इसके numbers totally negative थे September 21 में भी numbers negative थे June 21 में जरूर mixed trend देखने को मिला था लेकिन March 22 के numbers compare to previous numbers are very very positive तो हाईए इसके stock की पहले performance जो है वो हम एक बार चेक कर लेते हैं देख लेते हैं कि इसकी stock की performance किस तरह की निकल कर आ रही है और इसने अपने investors को किस तरह के returns बना के दिये हुए हैं दोस्तों आज के दिन आप देख सकते हैं 14.63% की rally देखने को मिल चुकी है linear growth pattern इसके stock में आज के दिन देखने को मिला है जदी last five day का pattern देखें तो यहाँ पे भी आपको 17.67% की बड़िया growth देखने को मिल जाएगी जदी one month का chart pattern देखें 15.93% की बड़िया growth जहां पे भी देखने को मिलेगी और six month का chart pattern देखें तो अभी भी इस stock में 33% की ग्रावट ही हुई है तो lower sport level से अब इस stock दे कुछ recovery जरूर शो की है, bullish reversal जरूर शो किया है one year का pattern देखें 51% की ग्रावट देखने को मिलेगी five years में भी इसमें ग्रावट ही देखने को मिलेगी, all time में भी negative trend ही देखने को मिलेगा तो आप दोस्तों देख सकते हो, इस stock में continuously ग्रावट ही देखने को मिली हुई है जरी इसकी latest news चेक करें, तो इसमें बहुती बड़ी breaking news निकल कर आ रही है तो दोस्तों आईए देख लेते हैं कौन सी है, जो breaking news इसके detail भी एके करके हम चेक कर लेते हैं क्योंकि इस stock में जो आज positive growth हुई है, वो इसी breaking news के कारण हुई है दोस्तों आप देख सकते हो, पी एंड़ी बोर्ड ओकेज, रूपिस 500 क्रोड इंफ्यूजन इंटू दा पी एंड़ी हाॉसिंग फनांस तो दोस्तों जैसे हमने आपको पहले ही बताया है, पी एंड़ी हाॉसिंग फनांस जो है, दिस इस पर्मोटरड वाई दा पी एंड़ी दा पी एंड़ी दा पी एंड़ी हाॉसिंग फनांस तो इसके कारण आने वाले टाइम में इसके बिजनस में आपको जरूर ग्रोथ देखने को मिलेगी, आईए देख रहेते हैं, इस न्यूज को थोड़ा डेटेल में स्टेडी कर रहेते हैं, दा पी एंड़ी इस रैड़ी तो इंफ्यूज रूपिस 500 क्रोड इंटू दा पी Sector Bank Board has approved the bank's participation in the proposed right issue for an amount of rupees 500 क्रोड in order to retain the bank's shareholding in the mortgage lender at 30% or below but above 26% तो दोस्तों ये एक जो है बहुती बड़ा decision है इसके कारण इस कामपनी में 500 क्रोड का infusion देखने को मिल सकता है, तो थोड़ा जो है balance जरूर आपको देखने को मिल सकता है in the shareholding of the company, क्योंकि जो PNV board है वो अपना जो shareholding 26% से लेके 30% तक maintain करेगी and above 26% holding board help the PNV to retain its status as promoter in the PNV housing तो दोस्तों जदी PNV की holding 26% से उपर रहती है, तो इस stock में उसका promoter का status रहेगा now the PNV holds around 32.6% stake in this company, the bank however needs the Reserve Bank of India's approval for subscribing to the rights issue, तो इस right issue को जो करने की approval जो है वो Reserve Bank से ली जाएगी early in the 2021, the Reserve Bank of India did not allow PNV to invest in the PNV housing finance as the central bank was in favor of keeping the bank's capital as well above the regulatory norms तो ये कुछ दोस्तों board की decision है, जदी इसकी PNV की capital adequacy ratio देखें तो 14.5% के निकल कर आ रही है as on March this year against the 14.32% in a year back the minimum requirement is 11.5% which includes the capital conservation of the 2.5% तो दोस्तों ये जो company है, ये PNV का जो board है वो minimum requirement भी fulfill कर रहा है for the capital adequacy ratio, the PNV housing finalized the rights issue in the March to raise up to 2,500 crore, the announcement came nearly a year after its scrapping of Rs. 400 crore fund raising plan involving preferential stock allotment, largely to the US private equity major that is Carlyle Group. तो दोस्तों इस company ने बहुती बड़ी amount जो है वो fundraise करने का जो है plan बनाया हुआ है March में तो अब ये जो company है उसी को proceed करते हुए बहुती बड़ी amount जो है वो raise करने जा रही है, इसके कारण आने वाले time में इसके business में भी आपको growth देखने को मिल सकती है और overall positive trend इस company के share में भी आपको देखने को मिल सकता है, इसलिए जो investors है वो इस पे बहुती bullish है, बहुती positive है अच्छी buying इस stock में कर रही है, आज इस stock में बहुती अच्छी buying चल रही है और इस stock में nearly आप देख सकते हो 14th percent से भी ज़्यादा growth देखने को मिल चुकी है आए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इसके कुछ और parameter जान लेते हैं, जदि इस company की सबसे बड़ी हम strength देखें तो इस company की book value पर share continuously improve हो रही है from the last two years और इस company की जो P.E. ratio है वो 8.22 की है, sector की P.E. ratio 23 की है तो sector के comparatively जो stock है आपको discount पर मिल रहा है, बहुती low value issues पर मिल रहा है तो ये भी एक बहुती focused point यहां पर देखने को मिल रहा है बॉल्यम में भी आज बहुती बड़ा jump देखने को मिला है, 32 lakh का बॉल्यम है 1B का average volume 4 lakh है, 1 month का average volume 2 lakh है तो average के comparatively बहुती बड़ा volume आज भी देखने को मिल चुका है तो latest quarterly number हम आपको बता चुकी है, they are also very very positive no तो in the end हम जदी आपको एक conclusion करें तो इस company में fundamental बहुती strong दिख रही है और इसकी ROE percentage is 8.47% की है, valuations are very very low as compared to the industry तो ये एक मौका है, दोस्तों आप ये जो company बहुती बड़ा fundraise करने जा रही है बहुती बड़ी amount जो है वो infuse करने जा रही है by the PNB into this company तो इसके कारण आने वाले time में ये stock बहुती अच्छा perform करता आपको दिख सकता है इसकी financial performance भी improve होगी और इस company के overall growth बहुती positive आपको देखने को मिल सकती है इसलिए आप इस stock में sip शुरू करें ये निया कि आज ही आप सारा माल करीद लो, आप sip करें जैसे ही इस stock में कोई dip मिलता है, कोई low valuation इस stock में देखने को मिलती है तो आप इस stock को average करके buy करते रहें sip कर लगा लें, monthly basis पे जा weekly basis पे जा फिर आप क्या कर सकते हो dip में buy करें, जैसे ही कोई dip मिलता है इसको करीते रहें तो long term में आप इस stock में अच्छा profit बन सकता है अच्छे target आपको देखने को मिल सकती है तो thanks again people meet you with a new video अभी तक जड़ी आप हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हो तो इसे subscribe जुरूर करें, bell icon का बटन भी प्रेस करें इससे आपको हमारे आने वाले वीडियो का दोटी क्विशन मिल जाएगा